Chhattisgarh में कांग्रेस के सियासी उठापटक के कई मायने यहां पर निकाले जा रहे हैं। जिस तरीके से सबसे पहले उप मुख्यमंत्री T. S. Singh Deo को बनाया गया, उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम को प्रदेश अध्यक्ष पद से हटाया गया, फिर आदिवासियों को साधने के लिए प्रदेश अध्यक्ष के रूप में बस्तर से ही आने वाले जो दीपक बैज हैं उनको जिम्मेदारी दी गई, युवा हैं ये। और इसके साथ ही उसके बाद तीसरा जो घटनाक्रम हुआ वो था शिक्षा मंत्री प्रेम साय सिंह टेकाम को हटाना। जैसे ही प्रेम साय सिंह टेकाम को मंत्री पद से इस्तीफा देने की बात सामने आई, प्रेम साय सिंह टेकाम ने अपना दर्द मीडिया के सामने बयां कर दिया। उसने साफ ये कहा कि इस्तीफा दिया नहीं जाता है, इस्तीफा लिया जाता है। यानी कि आखिरकार ऐसी कौन सी वजह थी कि प्रेम साय सिंह टेकाम को ही इस्तीफा दिलवाया गया, प्रेम साय सिंह टेकाम से ही इस्तीफा लिया गया और उसके बाद इस इस्तीफे के बाद इसकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी कांग्रेस के मंत्रिमंडल के फेरबदल में देखने को मिली। लेकिन इसके पूरे पीछे की कहानी क्या है? दरअसल सबसे महत्वपूर्ण ये हो जाता है कि सरगुजा संभाग से आने वाले T. S. Singh Deo नाराज चल रहे थे और जब उन्हें मौका मिला पार्टी ने उन्हें उप मुख्यमंत्री बना दिया। हालांकि उप मुख्यमंत्री बनने के बाद T. S. Singh Deo कितनी नाराजगी उनकी खत्म हुई ये उन्होंने अब तक साफ नहीं किया है, लेकिन उन्होंने इतना ज़रूर कहा है कि वो पार्टी आला कमान की सारी बातें मानते हैं और सारी बातों को पूरा करने की कोशिश करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कह दिया कि जो घोषणा पत्र समिति का अध्यक्ष वो बने थे, उस घोषणा पत्र समिति की जिम्मेदारी अब वो नहीं लेंगे। यानी कि ये साफ है कि आने वाले 2023 विधानसभा चुनाव के पहले जिस तरीके से कांग्रेस आलाकमान ने Chhattisgarh के नेताओं को साधने की कोशिश, नाराज नेताओं को मनाने की कोशिश यहां पर की है, वो पूरी तरीके से कारगर होगी या नहीं होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन जिस तरीके से भूपेश कैबिनेट में जो फेरबदल हुए हैं, इसको भी आपको समझना होगा कि आखिरकार किस तरीके से प्रेमसाय सिंह टेकाम जो स्कूल शिक्षा मंत्री हैं उनको हटा दिया जाता है, उनको इस्तीफा दिलवाया जाता है और उसके बाद उनको योजना आयोग का अध्यक्ष बना दिया जाता है। दरअसल ये पूरी कहानी तब की है जब दिल्ली में एक बैठक होती है, उसके बाद शैलजा, कुमारी शैलजा जो कांग्रेस की प्रभारी हैं वो Chhattisgarh आती हैं, यहाँ पर भी एक आनन फानन में बैठक लेती हैं और उसके बाद कुछ दिन बाद ही ये फैसले ले लिए जाते हैं। दिल्ली में जो फैसले लिए गए थे आदिवासी समुदाय को किसी भी तरीके से नुकसान ना हो, यही सबसे बड़ी वजह थी कि जब मोहन मरकाम को बस्तर से आने वाले जो विधायक मोहन मरकाम हैं उनको प्रदेश अध्यक्ष से हटाया गया तो उनको एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी आज मंत्री के रूप में दे दी गई है और उनको विभागों का भी बंटवारा कर दिया गया है, जिसमें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति सहित कई ऐसे पिछड़ा वर्ग विभाग हैं जो उनको महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां मिली है। लेकिन वहीं अगर हम देखें तो चार और मंत्रियों को अलग-अलग विभा-, विभाग की जिम्मेदारियां दी गई हैं, जिसमें T. S. Singh Deo को ऊर्जा विभाग की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई है। मैं आपको बता दूं कि ये ऊर्जा विभाग लंबे समय से कई महत्वपूर्ण जो विभाग थे वो मुख्यमंत्री खुद ही रखकर उन विभागों का संचालन करते थे, लेकिन अब सीएम ने भी उन विभागों का बंटवारा अपने चार मंत्रियों को यहां पर करते हुए नजर आए हैं। आखिरकार इसके पीछे की वजह क्या है?
जानकार बताते हैं कि T. S. Singh Deo शुरू से ही अलग-अलग विभागों की मांग वो कर रहे थे। जब सरकार बनी, भूपेश मंत्रिमंडल बना, तभी उन्होंने जिस तरीके से राजस्व विभाग की उन्होंने मांग की थी, उसके अलावा ऊर्जा और माइनिंग की भी उनकी डिमांड थी, लेकिन उनको स्वास्थ्य और पंचायत विभाग दिया गया, जिसके बाद पंचायत विभाग से उन्होंने इस्तीफा दे दिया और ये कहा कि पंचायत विभाग में जो काम हो रहे हैं वो काम वो पूरी तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए वो उससे इस्तीफा दे रहे हैं। ये जाहिर है कि नाराज़गी उन्होंने जाहिर की थी, रह रहकर T. S. Singh Deo नाराज़गी जाहिर करते रहे हैं। उसके बाद अचानक से जब मोहन मरकाम को पद से हटाया जाता है तो उनको भी मंत्रिमंडल में शामिल इसलिए किया जाता है ताकि आदिवासी उस क्षेत्र के नाराज़ ना हो, और उसे ही पूरा करने के लिए जो प्रदेश अध्यक्ष भी दीपक बैज को बनाया जाता है, जो बस्तर के सांसद हैं, ये भी आदिवासियों की जो बस्तर की तमाम सीटें हैं उनको साधने की यहाँ पर कोशिश होती है। लेकिन दूसरी तरफ जब प्रेमसाय सिंह टेकाम को हटा दिया जाता है तो फिर से सरगुजा जो T. S. Singh Deo हैं या सरगुजा क्षेत्र है वो कहीं कहीं वहाँ के जो कार्यकर्ता हैं वो नाराज़ होते हुए नजर आते हैं और उनको फिर से व्यवस्थित करने की कोशिश में यहाँ पर योजना आयोग का अध्यक्ष बना दिया जाता है। यानी कि कुल मिलाकर जितने भी सिनेरियो अब तक हुए हैं, चाहे वो प्रदेश अध्यक्ष की बात हो, उप मुख्यमंत्री की बात हो, मंत्री पद से हटाकर योजना आयोग के अध्यक्ष बनाने की बात हो या प्रदेश अध्यक्ष बनाने की बात हो, Chhattisgarh के सियासी महकमे में जातिगत समीकरण को ध्यान में रखकर ये तमाम विभागों का बंटवारा, मंत्रिमंडल का बंटवारा और योजना आयोग के अध्यक्ष बनाने की जिम्मेदारियां अब तक कांग्रेस ने दी है। 2023 के रण में बीजेपी लगातार आदिवासी कार्ड खेल रही है और आदिवासियों को निशाना साधने के लिए जिस तरीके से आरोप कांग्रेस पर लगा रही है कि आदिवासियों को नाराज करने के लिए कांग्रेस ने ये हथकंडे अपनाए हैं, उसी को साधने के लिए तमाम पैतरे कांग्रेस पार्टी ने अपनाए हैं। लेकिन इसका कितना फायदा 2023 विधानसभा, जो महज चार महीनों का वक्त यहाँ पर बाकी है, उसके बाद विधानसभा के चुनाव होने हैं, इसमें कितना फायदा मंत्रिमंडल के फेरबदल से मिलेगा, कितना फायदा आदिवासी अध्यक्ष बनाने से मिलेगा और कितना फायदा अन्य व्यवस्थाओं को करने से मिलेगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। TV9 से Chhattisgarh के लिए अमित मिश्रा।